नमस्कार, स्वागत है आप सभी का सक्सेस स्टेप्स के यूट्यूब चैनल में। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि किन किन देशों के ज़मीन है, किन किन देशों की ज़मीन पर जो चीन है प्रेजेंट टाइम में अपना क्लेम करता है, चीन किन किन देशों की ज़मीन को अपना कहता है, उन इसको हम कवर करेंगे। उसके बाद इस वीडियो में हम कवर करेंगे कि वे छः देश कौन कौन से हैं जिन पर प्रेजेंट टाइम में चीन का कब्जा है। तो चीन का बाकी अन्य देशों से जो ज़मीन का डिस्प्यूट चल रहा है, उन सभी इम्पोर्टेंट जो डिस्प्यूट हैं ज़मीन के चीन और बाकी अन्य देशों के बीच के, उसको हम इस वीडियो में पूरे विस्तार से देखेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगे आपको तो लाइक कीजिएगा, इस वीडियो को शेयर कीजिएगा। इसके साथ अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा इसी तरह के और इम्पोर्टेंट वीडियोज़ को पाने के लिए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे मैप से। तो यह मैप देखिए, इस मैप में छः देशों को दिखाया गया है जिन पर प्रेजेंट टाइम में चीन अपना दावा करता है कि ये उसी के हिस्से हैं। तिब्बत हो गया, पूर्वी तुर्किस्तान हो गया जिसको शिनजियांग बोलता है चीन, दक्षिणी मंगोलिया हो गया, मकाऊ हो गया, ताइवान हो गया और हांगकांग हो गया। ये छः देश हैं जिन पर चीन अपना दावा करता है। चीन कहता है कि ये जो छः देश हैं ये उसी के भाग हैं। तो इन छः देशों के बारे में हम पूरे डिटेल में आइए बात कर लेते हैं। सबसे पहले बात करेंगे हम पूर्वी तुर्किस्तान की। पूर्वी तुर्किस्तान को जो चीन है शिनजियांग प्रांत कहता है, इसे भी आप याद रखिएगा। जो पूर्वी तुर्किस्तान है चीन इसको शिनजियांग प्रांत बताता है तथा इस पर उन्नीस सौ उनचास ईस्वी में चीन ने कब्जा किया था। तथा यह जो शिनजियांग प्रांत है यहाँ की लगभग 45 प्रतिशत जो आबादी है उइगर मुस्लिमों की है और 40 प्रतिशत यहाँ पे हान चीनी रहते हैं। मैंने आपको बताया होगा कल या परसों मैंने एक वीडियो डाला था, तो उस वीडियो में मैंने बताया था आपको उइगर मुस्लिम के बारे में। लगभग 10 लाख यानी कि 1 मिलियन जो उइगर मुस्लिम है उनको कैदी बनाकर, उनको बंदी बनाकर इसी शिनजियांग प्रांत में ही चीन ने रखा हुआ है तथा उन उइगर मुस्लिमों पर काफ़ी अधिक मात्रा में जो है चीन अत्याचार भी कर रहा है। तो इसी कारण से जो उइगर मुस्लिम थे वे काफ़ी न्यूज में चल रहे थे। इसके बाद जो उइगर मुस्लिम है ये तुर्किक मूल के माने जाते हैं तथा चीन ने तिब्बत की तरह शिनजियांग को भी अपना स्वायत्त क्षेत्र घोषित कर रखा है। अगला हमारा होगा जो देश हम कवर करेंगे तिब्बत। तिब्बत पर भी चीन ने अधिकार कर लिया था 23 मई 1950 को, इसे आप याद रखिएगा। तिब्बत पर जो चीन था उसने 23 मई 1950 को अपना अधिकार, मतलब चीन ने 23 मई 1950 को अपने कब्जे में लिया था तिब्बत को। पूर्वी तुर्किस्तान के बाद जो तिब्बत है चीन का दूसरा सबसे बड़ा प्रांत है। यहाँ पे जो अठहत्तर प्रतिशत आबादी है वो बौद्ध रहती है, यानी तिब्बत के जो अठहत्तर प्रतिशत लोग हैं वे बौद्ध हैं। तथा आपको पता होगा जो धर्मगुरु हैं तिब्बत के उनको दलाई लामा कहा जाता है। तथा जो दलाई लामा थे उन्होंने भारत में आकर शरण ले ली थी उन्नीस सौ बासठ से पहले ही। तब जब दलाई लामा ने चीन के अगेंस्ट जाकर भारत में शरण ले ली थी, तो इसी कारण से जो चीन था वह नाराज़ हो गया था। और जब उन्नीस सौ बासठ में भारत और चीन के मध्य युद्ध होता है तो इन युद्ध के कारणों में से यह एक कारण था कि भारत ने दलाई लामा को शरण क्यों दी है, तो इसे भी आप याद रखिएगा। इसके बाद दक्षिणी मंगोलिया या इनर मंगोलिया पर कब कब्जा किया, तो उन्नीस सौ सैंतालीस में जो दक्षिणी मंगोलिया है इसको स्वायत्त क्षेत्र घोषित कर दिया गया था चीन के द्वारा। दूसरे विश्व युद्ध के बाद चीन ने इनर मंगोलिया पर कब्जा किया था, इसे आप याद रखिएगा। एरिया के हिसाब से इनर मंगोलिया चीन का तीसरा सबसे बड़ा सब डिवीजन है। इसके बाद अगला देश है जिस पर चीन अपना अधिकार जमाता है वो है ताइवान। ताइवान का इतिहास आपको जानना पड़ेगा। 1911 में चीन में आपको पता होगा कामिंग तांग की सरकार बनी थी तथा उन्नीस सौ उनचास में एक रेवोल्यूशन होता है चाइना में तथा कामिंग तांग की सरकार हार जाती है तथा इस उन्नीस सौ उनचास के रेवोल्यूशन में जो पार्टी उभर कर सामने आती वह आती है कम्युनिस्ट पार्टी, यानी कि उन्नीस सौ उनचास में कम्युनिस्ट पार्टी की सरकार बनती है चाइना में। किसके नेतृत्व में? तो माओ ते तुंग के नेतृत्व में जो है कम्युनिस्ट पार्टी की सरकार बनती है चाइना में, तो इसे भी आप याद रखिएगा। तथा उन्नीस सौ उनचास में कामिंग तांग की हार होती है तथा हार के बाद जो कामिंग तांग था वह ताइवान चला गया। इसके बाद उन्नीस सौ उनचास में जब कम्युनिस्ट पार्टी की सरकार बनती है तो चीन का नाम पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना पड़ता है और ताइवान का नाम पड़ता है रिपब्लिक ऑफ चाइना। दोनों दो देश, दोनों, दोनों जो देश हैं ताइवान और चीन एक दूसरे को मान्यता नहीं देते हैं, लेकिन चीन दावा करता है कि जो ताइवान है वह उसी का भाग यानी कि उसी का हिस्सा है। अगला देश है हांगकांग। हांगकांग जो था यह चीन का ही पहले हिस्सा था, परंतु अठारह सौ बयासी के युद्ध में ब्रिटिशों ने इसे चीन से अपने कब्जे में ले लिया था। उन्नीस सौ सत्तानवे में ब्रिटेन ने चीन को हांगकांग लौटा दिया और एक समझौता किया, जिस समझौते को कहते हैं वन कंट्री टू सिस्टम का समझौता। इस समझौते के तहत चीन हांगकांग को अगले 50 साल तक राजनीतिक तौर पर आज़ादी देने के लिए राजी हुआ था। तो इसे आप याद रखिएगा, हांगकांग के लोगों को विशेष अधिकार मिले हैं जो चीन के लोगों को नहीं है, तथा हांगकांग हांगकांग पर भी जो है चीन अपना अधिकार दिखाता है। इसके बाद लास्ट देश है मकाऊ। लगभग 440 मतलब साढ़े चार सौ साल तक पुर्तगालियों के कब्जे में रहा था मकाऊ। दिसंबर 1999 में पुर्तगालियों ने इसे चीन को ट्रांसफ़र कर दिया तथा मकाऊ को ट्रांसफ़र करने करते समय वही समझौता हुआ ठीक जो हांगकांग को ट्रांसफ़र करते समय ब्रिटिशों ने चीन के साथ किया था। हांगकांग की तरह मकाऊ को भी चीन ने 50 साल तक राजनीतिक आज़ादी दे रखी है। तो ये छह देश थे जो प्रेजेंट टाइम में चीन के कब्जे में है या चीन इन पर अप-, अपना पूरा अधिकार जमाता है। अब हम कुछ लैंड डिस्प्यूट की बात करेंगे जो चीन और अन्य देशों के बीच है। सबसे पहले हम शुरुआत करेंगे जापान और चीन के मध्य जो टापू एक है, द्वीप एक है, सेनकाकू द्वीप जिसको कहता है जापान, और इसी द्वीप को कहता है चाइना दियो ओयू द्वीप। तो यह द्वीप यहाँ पे है, सेनकाकू जापान इस द्वीप को कहता है और चीन इस द्वीप को बोलता है दिया ओयू द्वीप। एक ही द्वीप है लेकिन इन दोनों के द्वारा अलग अलग नाम से पुकारा जाता है तथा यही द्वीप जो है चीन और जापान के मध्य विवाद का कारण है। इसी द्वीप को जापान कहता है सेनकाकुस द्वीप तथा जापान कहता है कि यह द्वीप उसका है और चीन इस द्वीप को कहता है दिया ओयू द्वीप तथा चीन कहता है कि यह द्वीप उसका है। तो यह जो द्वीप है यह जापान और चीन के मध्य विवाद का कारण है। इसके बाद हाल ही में जो नेपाल है उसकी लगभग 36 हेक्टेयर से भी अधिक ज़मीन पर जो है चीन ने अपना अधिकार कर लिया था। इसी कारण से यह भी न्यूज़ में था, तो इसे भी आप याद रखिएगा। नेपाल की लगभग 36 हेक्टेयर की ज़मीन पर जो है चीन ने अधिकार कर लिया था, तो इसे आप जरूर याद रखिएगा। उसके बाद हम बात करेंगे अपने प्यारे देश भारत की। तो आपको पता होगा अक्साई चीन का जो एरिया है वह चीन के कब्जे में प्रेजेंट टाइम में है। यह जो कब्जा था चीन ने उन्नीस सौ बासठ में भारत चीन युद्ध के समय किया था और उसके बाद जो हमारा अरुणाचल प्रदेश राज्य है इस पर भी चीन क्लेम करता है कि जो अरुणाचल प्रदेश का एरिया है वह चाइना का एरिया है। तो यह भी जो अरुणाचल प्रदेश है उस पर भी चाइना अपना प्रेजेंट टाइम में क्लेम करता है। तो यह जो इम्पोर्टेंट टॉपिक था दोस्तों हमने कवर कर लिया है। चीन का जो विभिन्न देशों के, के मध्य जो ज़मीन का विवाद है, चीन किन किन देशों पर अपना अधिकार जमाता है, इन सभी को हमने कवर कर लिया है। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you, thanks for watching, thank you.